दर्शकों, प्रभु के पवित्र और मधुर नाम में मैं आपका स्वागत करती हूँ और परमेश्वर का बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ कि इसने हमको स्वस्थ रखा है और एक अच्छा सुअवसर फिर से हमें दिया है कि हमने हम परमेश्वर के वचनों का अध्ययन कर सकते हैं, हमारे Sabbath स्कूल का जो पाठ है उसका अध्ययन कर सकते हैं। इससे पहले कि हम अपने अध्ययन में चलें, मैं चाहती हूँ कि हमारे जो दर्श हमारे जो आज के मेहमान हैं पास्टर आर आर भारती और पास्टर फ्रैंकलिन, आप दोनों का भी हमारे इस लेसन में आपका स्वागत करती हूँ।
Thank you.
इससे पहले कि हम अध्ययन में चले, हम चाहेंगे कि परमेश्वर की अगुवाई हमें मिले इस लेसन को सीखने के लिए, तो मैं चाहती हूँ कि पास्टर भारती हमारी दुआ में अगुवाई करें।
आइए प्रार्थना करें। परमपिता परमेश्वर बना हमारे मालिक, हमारे ईश्वर, हम तेरे पास आते हैं क्योंकि तू दुनिया का सृष्टि करता है, हमारा मालिक है, हमारा परमेश्वर है। और हम परमेश्वर तेरे वचन को खोलने से पहले, सीखने से पहले, पढ़ने से पहले परमेश्वर तुझसे विनती करना चाहते हैं कि परमेश्वर तू हमारे साथ हो कि हम तेरी मदद से, तेरी पवित्र आत्मा की अगुवाई में तेरे वचन को पढ़ सकें, सुन सकें और अपने जीवन में इस्तेमाल कर सकें और इन शिक्षाओं के द्वारा अपने जीवन को तेरे रास्ते पर आगे बढ़ा सकें। हम तमाम की अगुवाई कर हमारे दर्शकों के साथ हो, मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन।
आमीन।
दर्शकों, इस वर्ष के 2021 के पहले त्रिमास में हम लोग हैं और हमारे इस त्रिमास का जो शीर्षक है वो वो है मेरे लोगों को दिलासा दे। ये परमेश्वर का वचन है जो यशायाह को दिया गया और यशायाह नबी की पुस्तक का ही अध्ययन हम बाइबल के ज़रिए और अपने लेसन स्टडी के ज़रिए कर रहे हैं। और हमारा आज का जो पाठ है वो चौथा पाठ है, जिसका शीर्षक इस तरीके से है, कठिन मार्ग। कठिन मार्ग, ये हमारा आज के लेसन का शीर्षक है। और मैं चाहती हूँ कि जो हमारा याद वचन है उसे भी हम लोग खोलें, पढ़ें। मैं अपने दर्शकों को इसे चाहूँगी कि वो भी अपने बाइबल को खोल के इस वचन को पढ़ें, जो कि यशायाह की पुस्तक उसके आठवें अध्याय के सत्रहवें पद से लिया गया है, सत्रह पद से लिया गया है, जिसमें इस तरह से लिखा है, मैं उस यहोवा की बाट जोता रहूँगा जो अपने मुख को याकूब के घराने से छिपाए है, और मैं उसी पर आशा लगाए रखूँगा। अजीज़ों, बहुत ही सुंदर वचन जो हमारे लिए कहे गए हैं। इस वचनों के पढ़ने और सुने जाने पर पर परमेश्वर हम सबको आशीष दे। आज के जो हमारा अध्ययन शुरू होता है वो एक बड़ी अच्छी छोटी सी कहानी के द्वारा शुरू होता है, जिसमें बताया गया है कि न्यूयॉर्क शहर में एक लड़की जो है एक इमारत में फंसी हुई है चौथी मंजिल पर। और ख़ास दर्शकों ये बात है कि वो लड़की जो है वो अंधी है, वो देख नहीं सकती और आग बहुत बुरी तरीके से उस इमारत पर चढ़ रही है, चल रही है। और जो है वहाँ पे दमकल के विभाग के लोग भी हैं आग को बुझाने के लिए, और वो लोग इंतज़ाम कर रहे हैं कि उस लड़की को कैसे बचाएं। सीढ़ी का, सीढ़ी जहाँ वो इमारत है उस जगह वो लग नहीं सकती, और वो चाहते हैं कि इस लड़की को जो अंधी है उसको बचाया जाए। और वो लड़की भी निराश है, खिड़की पे खड़ी है, उसको ये पता नहीं कि मुझे कहाँ क्या करना है। उसी समय जो है जब ये लोग बिल्कुल असमर्थ हो जाते हैं तो वो उसके पिता को कहते हैं आप कुछ कीजिए। और पिता जो है, पिता को पता था कि एक जाल लगा हुआ है, और वो दमकल विभाग के व्यक्ति भी जानते थे कि जाल के लिए अगर हम उसको कहेंगे तो उसे तो पता नहीं है कि किस तरह जाल लगा है। तो उन्होंने पिता को बोला कि आप कुछ कीजिए, और पिता ने उसी जगह जहाँ जाल बंधा था वहाँ पर आकर उसको बहुत तेज़ आवाज़ दी कूदने के लिए, जहाँ वो खड़े थे, जहाँ पर जाल था, और बहुत तेज़ आवाज़ दी। और वो जो लड़की जो है उस पिता की आवाज़ को सुनकर उस जाल में कूद जाती है। और अजीज़ों ये कहानी बताती है कि उसमें उस लड़की का कुछ भी हानि नहीं हुई, ना मांसपेशियों में कोई चोट लगी, ना हड्डियों में कोई चोट आई, और उस वो बच गई। क्यों? क्योंकि उसने अपने पिता की आवाज़ को, जहाँ उसकी आवाज़ आ रही थी उसको उसने सुना और वो उसने वहीं छलांग लगाई और वो बच गई। इस कहानी के ज़रिए हमें ये बताया जाता है अजीज़ों कि हम भी जो है, हमारे पिता जब हमसे धीमी आवाज़ में भी बात कर रहा है, जैसे भी वो कह रहा है, हम उसकी आवाज़ को सुनें, उसकी तरफ ध्यान दें, किसी चीज़ के डरे नहीं, खौफ खतरा ना हो हमें किसी चीज़ का। हमारा परमेश्वर हमें चिताता है, सावधान करता है और बताता है कि हम डरे नहीं, घबराएं नहीं। और यही आज हमारे लेसन की गहराई है जिसको हम हमारे अजीज़ों के साथ, हमारे मेहमानों के साथ मिलकर सीखेंगे। परमेश्वर छोटे कोमल शब्दों का प्रयोग करता है और कभी-कभी ऐसा समय आता है जब उसे गर्जना के साथ कहना पड़ता है लोगों को समझाने के लिए, सिखाने के लिए, क्योंकि वो अपने लोगों को बचाना चाहता है। आइए हम आज के लेसन को शुरू करते हैं रविवार से, और मैं चलती हूँ पास्टर फ्रैंकलिन के पास, जिसका शीर्षक इस तरीके से है, भविष्यवाणी पूरी हुई। और हमारा प्रश्न जो पास्टर फ्रैंकलिन से वो इस तरह के से है कि यशायाह नबी कौन सी भविष्यवाणी पूरी होने की बात करता है।
धन्यवाद देते हैं Mrs. Bharti इस अच्छे प्रश्न के लिए। और पिछले तीन सप्तों से जो है हम इसी विषय पर जो है वो सीखते चले आ रहे हैं और पूरे त्रिमास में भी जो है हम यशायाह की पुस्तक से जो है वो सीखेंगे। और जैसे कि आपने प्रश्न किया कि ये जो भविष्यवाणी है जिसका वर्णन हम यशायाह उसके सातवें अध्याय में उसके चौदहवें पद से लेकर जो है वो सोलहवें पद तक जो है वो वर्णन पाया जाता है या बात की जाती है। और हम यहाँ पर देखते हैं कि ये जिस व्यक्ति के बारे में, जिस शख्स के बारे में यहाँ पर बात हो रही है, वो जो है यीशु मसीह के छोड़ कोई और नहीं है, क्योंकि हम जो है इसके बारे में बहुत अच्छी तरीके से जो है वो जानते हैं और उस आयत को तो जो है हम थोड़े देर के बाद में जो है वो पढ़ेंगे। और हम यहाँ पर देखते हैं कि ये जो भविष्यवाणी है जिसका वर्णन यशायाह सात उसके चौदहवें से सोलहवें पद तक है, वो प्रभु यीशु मसीह के बारे में बात हो रही है। हम ये भी जानते हैं कि यशायाह नबी जो है यीशु मसीह के जन्म से सात सौ साल पहले जो है उन्होंने ये भविष्यवाणी कर दी थी।
यीशु मसीह के बारे में, और जिसको कि हम जो है परमेश्वर के वचन में वैसे ही पढ़ लेंगे तो मैं सोचता हूँ कि और ज़्यादा अच्छा होगा। मैं चाहता हूँ कि दर्शकों आप मेरे साथ अपनी बाइबलें खोलें, यशायाह की पुस्तक उसका सातवां अध्याय और हम उसके चौदहवें पद से लेकर सोलहवें पद तक जो है वो पढ़ रहे हैं। और जहाँ पर कि हमें ये ज्ञात होगा, मालूम होगा कि ये जो भविष्यवाणी है जिसके बारे में मैंने बताया कि वो यीशु मसीह के बारे में है, देखिए कि यहाँ पर वो क्या लिखता है। मैं चौदहवें पद से पढ़ रहा हूँ। इस कारण प्रभु आप ही तुमको एक चिन्ह देगा, सुनो, एक कुंवारी गर्भवती होगी और वो पुत्र जनेगी और उसका नाम इमानुएल रखेगी। और जब वो पूरे की त्यागना और भले को ग्रहण करना ना जाने तब तक वो मक्खन और मधु खाएगा, क्योंकि उससे पहले कि वो लड़का बुरे को त्यागना और भले को ग्रहण करने आ, करना जाने, वो देश जिसके दोनों राजाओं से तू घबरा रहा है निर्जन हो जाएगा। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि आ, यहाँ पर जो भविष्यवाणी के हम जो है वो आ, बात कर रहे हैं, इमानुएल जो कि यीशु मसीह का, यीशु मसीह हमारे साथ के बारे में जो है वो जिक्र है। और हम यहाँ पर देखते हैं कि यशायाह भविष्यवक्ता जो है यीशु मसीह को जो है वो अलग-अलग नामों से जो है वो पुकारता है। हम देखते हैं कि वो ऐसा जो है यीशु मसीह को मसाया करके कहता है। उसके बाद जो है वो उसको इमानुएल के नाम से जानता है। उसके बाद वो कहता है कि वो एक अद्भुत सलाहकार है जो कि हमें आपको एक परामर्श जो है वो देने वाला, वो एक सामर्थी परमेश्वर है जिसको कि हम अंग्रेजी में माइटी गॉड कहते हैं। वो अनंत काल का जो है वो पिता है जिसको कि हम अंग्रेजी में एवरलास्टिंग जो है वो फादर जो वो कहते हैं। तो कहने का तात्पर्य यहाँ पर यह है कि ये आयत जो है जो कि हमने अभी यशायाह उसके सातवें अध्याय से चौदहवें पद से लेके जो है वो सोलहवें पद तक जो है वो पढ़ा है। तो कहने का मतलब यहाँ पर ये कि ये जो इमानुएल है जिसके बारे में हम यीशु मसीह के बारे में जो है वो जानते हैं, जिसको कि हम कई और नामों से भी क्या कर सकते हैं, हम जानते हैं, और हम उसको प्रतिदिन जो है अपने शब्दों में क्या करते हैं, उसका वर्णन भी जो है वो करते हैं। तो मुझे और आपको जो है ये समझने की जो है वो ज़रूरत है कि यशायाह नबी ने जो है इसके बारे में उसके जन्म से सात सौ साल पहले जो है, मैडम ये बहुत ही मतलब एक अजीब सी बात है, कई बार हमें इस बात पर जो है वो विश्वास नहीं होता, पर पवित्र शास्त्र जो है हमें इसके बारे में क्या करता है वो साफ-साफ जो है वो वर्णन करता है। तो हमें जो है इसलिए निरंतर परमेश्वर के वचन को जो है वो पढ़ते रहना चाहिए, और जब हम पढ़ेंगे तो हमें परमेश्वर के वचनों का और भी ज्ञान होगा और हमें पता लगेगा कि जो भविष्यवाणियों के बारे में परमेश्वर के वचन में लिखा है वो सही में क्या है कि वो पूरी होती जा रही है, और वो बाइबल जो कह रही है वो बिल्कुल भी जो है वो सत्य है।
जी, धन्यवाद देती हूँ पास्टर फ्रैंकलिन।
Thank you.
अगले हम सोमवार के अध्ययन में चलते हैं और जिसका शीर्षक इस तरीके से है, अनुमानित परिणाम।
और मैं पास्टर भारती के पास चलूँगी और चाहूँगी कि आप हमारे दर्शकों को बताएँ, राजा आहाज ने परमेश्वर पर भरोसा ना करके दुनिया के हाकिमों पर भरोसा किया, उसका क्या परिणाम हुआ?
ये हम तमाम के लिए भी और हमारे तमाम दर्शकों के लिए सीखने के लिए अच्छी पाठ जो है यहाँ पर दिया गया है कि राजा आहाज के बारे में हम लोगों ने पिछले तीन सप्ताहों में सीखा और आज इस सवाल के द्वारा हम सीख रहे हैं कि उसका परिणाम जो है वो क्या हुआ। हम देखते हैं दूसरा इतिहास उसके 28 अध्याय की 20 से 25 आयत में कि राहाज, राजा आहाज ने जो है वो क्या किया, परमेश्वर को छोड़ दिया और परमेश्वर को छोड़कर वो पराये देव देवताओं के पीछे जो है वो हो लिया। उनकी बेदियाँ जो है उसने बनवाई, उनके ऊपर जो है उसने धूपदान और बलिदान जो है उसने उसके ऊपर चढ़ाए और परमेश्वर को जो है उसने पूरी तरह से वो छोड़ दिया। और यही जो है हम यशायाह की किताब उसके सात अध्याय की सत्रह से पच्चीस आयत में भी हम पाते हैं कि उसने जो सबसे बड़ी गलती की कि उसने परमेश्वर के ऊपर भरोसा ना करके उसने इंसानों के ऊपर भरोसा करा।
पर भरोसा
और यहाँ इस, इस कहानी में हम पाते हैं राजा आहाज की कि उसने जो है जो दूसरे देश का राजा, जो अन्य जाति का राजा था, असुर देश का राजा, जो यहाँ पर जो है हम पाते हैं उसका नाम, कि उसने जो है तिलपत पलसेर के ऊपर जो है उसने भरोसा किया कि उसने जो है उसके लिए उसने रिश्वत भी दी अपने अपने राजभवन से, परमेश्वर के भवन से और लोगों के घरों से सोना चांदी निकाल करके उसके साथ जो उसने रिश्ता बांधा कि मैं तुझे ये सब कुछ दे रहा हूँ और तू जो है मेरी मदद कर।
सामने।
और ये ऐसा समय था उसके जीवन में कि उसके, उसका जो देश था, उसके देश की जो जनसंख्या थी, उसके जो लोग थे, वो बहुत परेशान थे। और ऐसे समय में वो जो है परमेश्वर के पास आने की बजाय उसने दुनिया के ऊपर नज़र डाली और उस राजा ने जो है उसकी मदद जो है वो की देखने के लिए यहाँ पर हम पाते हैं। लेकिन अगर ये राजा आहाज जो है उससे दरख्वास्त ना भी करता तब भी तिलपतसेर जो था, जो असीरिया का राजा था, वो वही करने वाला था। और उसने जो है वो इज़राइल के ऊपर और उसने जो है सीरिया के ऊपर चढ़ाई की, वहाँ के लोगों के ऊपर जो है मार काट की, उनकी धन दौलत को लूटा, उनके ऊपर उनका कब्जा कर लिया। और यहाँ हम पाते हैं कि परमेश्वर का जन राजा आहाज जो है वो दमिश्क में उससे मुलाकात करने जाता है, उसका धन्यवाद देना चाहता, देने के लिए जाता है। और वहाँ देखता है कि कितने देवी देवता जो पराये देवता उनकी मंदिर जो हैं, उनकी बेदियाँ जो है बनी हुई हैं, और उनका नक्शा वो अपने देश के जो है लोगों को भेजता है कि ऐसा जो बनाओ, वो बनाते हैं और वो वापस आकर के उन्हीं देवताओं के पीछे जिनके बारे में वो सोचने लगा कि इन राजाओं ने, इन देवी देवताओं ने जो है वो असुर को कामयाबी दिलाई है।
और उनके, उनकी जो है वो शरण में जो चला जाता है। लेकिन मैं यहाँ पर बताना चाहता हूँ अपने लोगों को कि हमारे जीवन में चाहे कैसा भी समय क्यों ना आए, चाहे कठिन समय हो, चाहे अच्छा समय हो, चाहे दुख का समय हो, चाहे खुशी का समय हो, भजन संहिता का लेखक जो है वो हमारे लिए यहाँ पर बता रहा है 118 की नौ आयत में कि हमें यहोवा की शरण लेनी जो है प्रधानों पर भरोसा करने से उत्तम है।
जी।
ये दाऊद नबी जो है वो हमें बता रहे हैं दुनिया के तमाम लोगों के लिए कि यहोवा की शरण लेना प्रधानों पर भी भरोसा करने से उत्तम है। तो ये सर्वश्रेष्ठ शिक्षा है आज हम तमाम के लिए कि हमें चाहे कैसा भी समय आए, हमें परमेश्वर के ऊपर भरोसा करना है, उसी के शरण लेनी है। दुनिया के लोग जो हैं वो हो सकता है कि टाइमिंग के लिए हमारी मदद कर दें, लेकिन लॉन्ग रन में उनसे हमें नुकसान ही होने वाला है। जैसा कि असुर के राजा से जो है वो हमें लॉन्ग रन में जो यहूदा था उससे उसको नुकसान हुआ।
धन्यवाद देती हूँ पास्टर भारती आपका इतने अच्छे मैसेज के लिए जो आपने हमें सिखाया। और मैं भी जब पढ़ रही थी तो मैं ये देख रही थी कि जो संकट उनके ऊपर था वो इतना डर गए थे। राजा अहाब जो है वो इतना डर गया था और उसके लोग भी उसके साथ साथ, क्योंकि उनको जो लीडरशिप थी वो सही नहीं थी, वो भी डर रही थी और वो लोग भी डर रहे थे, और जिसकी वजह से वही उनके जो प्रजा के ऊपर भी उसका असर पड़ता है। जो लीडरशिप जिस तरीके से होती है, जो परमेश्वर पर भरोसा नहीं रख रही, आशा नहीं रख रही, तो लोग भी ऐसे हो जाते हैं कि वो दूसरों चीज़ों पर, जो दुनियावी चीज़ें हम देखते हैं कि हम उन पर भरोसा ज़्यादा करने लग जाते हैं बनिस्बत अपने परमेश्वर पर। आइए हम मंगलवार के अध्ययन में चलते हैं, जिसका शीर्षक इस तरीके से है, दुनियावी चीज़ों पर भरोसा रखने का क्या मतलब होता है। प्रश्न, ये प्रश्न ही है हमारा पास्टर फ्रैंकलिन, और जबकि इसका शीर्षक नाम क्या है, ये है इसका शीर्षक। पर आपके लिए प्रश्न मैं देती हूँ कि दुनियावी चीज़ों पर भरोसा रखने का क्या मतलब।
अ, अभी चंद आयतें जो है वो पास्टर भारती ने हमारे साथ जो है वो बांटी हैं। अ, हम राजा आहाज के बारे में अध्ययन कर रहे हैं और अ, राजा आहाज के बारे में हम देखते हैं कि वो परमेश्वर के बारे में सब कुछ बहुत अच्छे तरीके से जानते थे और उसके बावजूद भी जो है उन्होंने क्या किया, अ, संसारिक ताकतों पर जो है अपना विश्वास, अपना जो है, अ, वो, अ, भरोसा रखा। और ये बड़े ही दुख की बात है और कई बार ऐसे हालात जो है वो, अ, हमारे साथ भी जो है वो उत्पन्न हो जाते हैं। अ, हम जो मसीह लोग हैं, हम जो सेवेंथ डे एडवेंटिस्ट लोग हैं, अ, जिनको कि बाइबल के बारे में सब कुछ पता है, परमेश्वर के बारे में सब कुछ पता है, और उसके बावजूद भी जो है, अ, जब कभी कोई ऐसे, अ, परिस्थिति या कोई ऐसे हालात, अ, हमारे व्यक्तिगत जीवन में, हमारे पारिवारिक जीवन में या हमारे कलीसियाई जीवन में आ जाते हैं, तो हम जो है, अ, संसारिक लोगों को तरफ ताकने की कोशिश करते हैं, अ, उन पर जो है अपना आसरा, अपना भरोसा जो है, अ, वो हम, अ, रखने की जो है वो कोशिश करते हैं। और अक्सर हम देखते हैं, जैसे अभी पास्टर भारती ने बताया कि कुछ समय के लिए हम तो कामयाब हो सकते हैं, कुछ समय के लिए शायद हमारी वो समस्याओं का समाधान जो है वो हो सकता है, पर लॉन्गर रन में जो है आने वाले भविष्य में, आने वाले समय में जो है उसका जो हश्र होता है, उसका जो प्रतिफल होता है, वो बहुत ही भयानक होता है। ना सिर्फ व्यक्तिगत जीवन के लिए पर पारिवारिक जीवन के लिए भी जो है और कलीसियायिक जीवन के लिए भी। और जैसे आपने भी बताया कि कई बार जो हमारे अगुवे होते हैं, अगर वो कोई एक गलत निर्णय ले लेते हैं और कुछ ऐसे काम कर देते हैं, उनकी जो उनका जो नुकसान है वो प्रजा को भी जो है वो उठाना पड़ता है। और जैसे कि आपने प्रश्न किया कि दुनियावी चीज़ों पर भरोसा रखने का क्या मतलब है, और मैंने जैसे कि चंद शब्दों में ये समझाने की कोशिश करी कि कई बार हम जो क्या करते हैं, जिन चीज़ों को आमने सामने देखते हैं हम उस पर जो है वो भरोसा रखना जो है वो शुरू कर देते हैं, बनिस्बत कि हम क्या करें, परमेश्वर पर भरोसा रखें। और हम देखते हैं कि दूसरा कुरिन्थियों उसका चौथा अध्याय उसके अठारहवें पद में इस प्रकार से लिखता है संत पौलुस, और हम तो देखी हुई वस्तुओं को नहीं परंतु अनदेखी वस्तुओं को देखते रहते हैं, क्योंकि देखी हुई वस्तुएं थोड़े ही दिन की हैं, परंतु अनदेखी वस्तुएं सदा बनी रहती हैं। तो संत पौलुस मुझे आपको ये बताना चाह रहा है, समझाना चाह रहा है कि क्योंकि वो जानता है, वो अनुभव कर रहा है कि हम जो लोग हैं, हम अक्सर क्या करते हैं, जो सामने दिखता है उस पर ही भरोसा करते हैं, पर वो कहता है कि ये सब नाशमान चीज़ें हैं, थोड़ी समय की चीज़ें हैं। हम मसीह होने के नाते हमारा संपूर्ण विश्वास और भरोसा जो है सिर्फ और सिर्फ जो है वो प्रभु परमेश्वर पर होना चाहिए, चाहे वो कैसी भी भीषण परिस्थिति के दौर से मैं और आप क्यों ना गुजर रहे हों। भजनकार लिखता है, भजन संहिता उसका चौरासी उसके बारह में, हे सेनाओं के यहोवा क्या ही धन्य है वो मनुष्य जो तुझ पर भरोसा रखता है। तो हम यहाँ पर देखते हैं कि और कई ऐसे चंद आयतें हैं जहाँ पर कि हमें ये हिदायत दी गई कि हम अपना संपूर्ण विश्वास और भरोसा जो है सिर्फ और सिर्फ जो है वो प्रभु परमेश्वर पर रखे। राजा आहाज के बारे में हमने जो है वो सीखा है, वो बुरी तरीके से जो है वो संसारिक ताकतों पर जो है वो क्या कर रहा था, वो भरोसा जो है वो रख रहा था। और यहाँ पर चंद आयतें जो है यशायाह उसका आठवां अध्याय और मैं जो है उसकी आठ आयत से जो है वो दस आयत तक आपके साथ जो है वो सामने पढ़ना चाहता हूँ। लिखता है कि वो यहूदा पर भी चढ़ाए कर, चढ़ आएगा और बढ़ते बढ़ते उस पर चढ़ेगा और गले पर पहुंचेगा, और हे इमानुएल तेरा समस्त देश उनके पंखों के फैलने से ढक जाएगा। हे लोगों हल्ला करो तो करो, परंतु तुम्हारा सत्यानाश हो जाएगा। हे पृथ्वी के दूर दूर के सब लोगों कान लगाकर सुनो, अपनी अपनी कमर कसो तो कसो, परंतु तुम्हारे टुकड़े टुकड़े किए जाएंगे। अपनी कमर कसो तो कसो, परंतु तुम्हारा सत्यानाश हो जाएगा। तुम युक्ति करो तो करो, परंतु तुम निष्फल हो जाओगी।
तुम कुछ भी कहो परंतु तुम्हारा कहा हुआ ठहरेगा नहीं, क्योंकि परमेश्वर हमारे संग है। अगर हम जो है संसारिक लोगों पर भरोसा करेंगे तो हमारा जो हश्र है वो ऐसे ही होगा। पर हमें ये विश्वास और भरोसा करना चाहिए कि परमेश्वर जो है वो हमारे और आपके साथ है। परमेश्वर हमें और आपको कभी भी नहीं छोड़ता। और इसलिए आज के इस Sabbath School पाठ का जो मंगलवार का हिस्सा है उसका जो सारांश है वो हमें ये सलाह देता है कि अपना संपूर्ण भरोसा जो है सिर्फ और सिर्फ प्रभु परमेश्वर पर हम
रखें। धन्यवाद देते हैं पास्टर फ्रैंकलिन इन अच्छे विचारों के लिए। आइए हम अपने बुधवार के अध्ययन में चलते हैं, जिसका शीर्षक इस तरीके से है, जब हम परमेश्वर का भय मानते हैं तो क्या किसी का डर नहीं। ये शीर्षक है और मैं चाहती हूँ पास्टर भारती इस बात पर रोशनी डालें, क्या परमेश्वर पर भरोसा करके हम किसी से, हमें किसी से डरने की ज़रूरत नहीं है अगर हम परमेश्वर पर भरोसा करते हैं?
यहाँ जो है, जो ये आप सवाल यहाँ पर पूछ रहे हैं हमारे लिए, दर्शकों के लिए, कि अगर हम परमेश्वर पर भरोसा करते हैं तो हमें किससे, क्या किसी से डरने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ जो है मैं 1933 में जो अमेरिका का एक प्रेसिडेंट फ्रैंक जो था, जब उसको इलेक्ट हुआ तो अपने वो शुरू के भाषण में अपने तमाम अमेरिकन्स को जो है वो कहता है कि तुम्हें जो है किसी से डरने की ज़रूरत नहीं, केवल अपने आप से डरो। तुम्हें किसी से डरने की ज़रूरत नहीं, केवल अपने आप से डरो। लेकिन आज हम जब पर्चा सीख रहे हैं यशायाह की किताब से, यशायाह भविष्यवक्ता जो है वो कहता है कि तुम्हें किसी से डरने की ज़रूरत नहीं, केवल परमेश्वर से डरो। और ये जो है हम आज अपने पर्चे के द्वारा सीख रहे हैं कि परमेश्वर से डरने का मतलब यह है कि हम परमेश्वर को प्यार करें, अपने दिल से प्यार करें। जो मत्ती की किताब में भी लिखा है कि जो सो, जो सबसे बड़ी आज्ञा है कि हम अपने मन से, पूरे मन से, पूरे दिल से जो है वो परमेश्वर को प्यार करें, और वही है परमेश्वर से डरने का मतलब। और इसीलिए प्रकाशित वाक्य उसका चौदह अध्याय की छः से बारह आयत में भी लिखा लिखा है, जो तीन फरिश्तों का पैगाम है कि परमेश्वर से डरो और उसी की आराधना करो जिसने ज़मीन, आसमान और सोते और समुद्र जो है वो बनाए हैं। हमें केवल उसी के ऊपर जो है भरोसा रखना है, उसी को विश्वास करना है, उसी को प्यार करना है, क्योंकि वही इस दुनिया का मालिक है। और यहाँ मैं एक आयत पढ़ना चाहता हूँ, यिर्मयाह की किताब उस दस अध्याय की दो से पाँच आयत में लिखा है, ये तीन से पढ़ रहा हूँ समय की कमी के कारण, क्योंकि देश के, देशों के लोगों की रीतियाँ तो निकम्मी हैं, मूरत तो वन में से किसी का काटा हुआ कांट है, जिसे कारीगर ने वसूले से बनाया है। लोग उसको सोने चांदी से सजाते हैं, हथौड़ों से कील ठोक ठाक कर दृढ़ करते हैं कि वह हिल डुल ना सके। वे ककड़ी के खेत में खड़े पुतले के समान है, पर वे बोल नहीं सकती, उन्हें उठाए फिरना पड़ता है क्योंकि वो चल नहीं सकती। उनसे मत डरो, क्योंकि वे, वे ना तो कुछ कर सकती हैं और ना कुछ भला कर सकती हैं। तो यहाँ दुनिया के तमाम लोगों के लिए ये शिक्षा दी गई है कि हमें जो है दुनिया के सृष्टिकर्ता से ही हमें डरना है, उसी पर भरोसा करना है। दुनिया की कोई भी चीज़ जो है अगर हम उसको जो है ईश्वर करके मानते हैं तो वो कुछ नहीं कर सकती, चाहे वो पत्थर हो, चाहे वो लकड़ी हो, चाहे वो सोना हो, चाहे चांदी हो, क्योंकि उनमें जीवन नहीं। हम जीवित परमेश्वर में विश्वास करते हैं। और मत्ती की किताब उसके दस अध्याय के अट्ठाईस में लिखा है कि परमेश्वर से डरो, क्योंकि वही जो है ताकत रखता है हमारे शरीर और हमारे जीवन को नाश करने की। जो लोग उस पर विश्वास नहीं करते हैं उनका जीवन जो है वो ख़त्म हो जाएगा, और जो परमेश्वर में विश्वास करते हैं उनके लिए अनंत जीवन उनके सामने रखा है। इसलिए हम परमेश्वर पर भरोसा करते हुए दुनिया में आगे बढ़ें, किसी चीज़ से घबराने की ज़रूरत नहीं। जब परमेश्वर हमारे साथ है तो कोई दूसरा हमारा कुछ नहीं कर सकता। और अगर टाइमिंग के लिए कुछ होता भी है तो हम ना घबराएं, क्योंकि लॉन्ग रन में परमेश्वर की अच्छाई हमारे सामने है।
धन्यवाद देती हूँ पास्टर भारती, आपने सही कहा। और ये जो बहुत सही है कि कई लोग हमारा नुकसान कर सकते हैं, हमारा दुनियावी, हमारा जो दिखने में चीज़ें हैं उनका नुकसान कर सकते हैं, पर हमारी आत्मा तो जीवित है, हमारा परमेश्वर जीवित है, वो हमें बचाएगा। बेशक हमें किसी तरह की हानि हो भी जाए, पर उसका वायदा है कि मैं तुम्हारे साथ हूँ, तो वो हमारी हमेशा मदद करेगा। और उसी का भय मानना, जैसे कि हमें सिखाया गया कि डरें तो दुनिया के लोगों से ना डरें, बल्कि अपने परमेश्वर से डरें। आइए हम गुरुवार के अध्ययन में चलते हैं दर्शकों, और हमारे गुरुवार का जो शीर्षक है वो इस तरीके से है, कृतज्ञ जीवित मृतकों की निराशा। मैं पास्टर फ्रैंकलिन से चाहूँगी कि हमारे दर्शकों को बताएं परमेश्वर के साथ विश्वासघात करने का क्या मतलब है।
बड़ा ही अच्छा प्रश्न है Mrs. Bharti कि परमेश्वर के साथ विश्वास करने का मतलब या तात्पर्य जो है वो क्या होता है। और अगर हम थोड़ा गहराई से अपने बारे में अगर सोच विचार करें तो मैं सोचता हूँ कि कई बार ऐसा हो जाता है कि हम जो है परमेश्वर के साथ विश्वास घात जो है वो कर लेते हैं। विश्वासघात को अगर हम परिभाषित करें तो इसका एक साधारण मतलब ये होता है कि जब कोई व्यक्ति आप पर क्या करता है, अपना सौ प्रतिशत विश्वास करता है और आप उसके साथ कुछ ऐसा कर देते हैं जो कि वो बहुत ही ज़्यादा दुखी हो जाता है, बहुत ही ज़्यादा जो है वो परेशान हो जाता है कि इस व्यक्ति ने मेरे साथ जो है वो ऐसा क्यों किया है। हम देखते हैं कि जब हम परमेश्वर के साथ के बारे में बात करते हैं, अभी पास्टर भारती बता रहे थे कि अपना संपूर्ण विश्वास और भरोसा जो है सिर्फ और सिर्फ हमें प्रभु परमेश्वर पर रखने की ज़रूरत है और उसके बहुत सारे कारण हैं। आज अगर हम और आप जीवित हैं, ये परमेश्वर की दया है, परमेश्वर का अनुग्रह है। परमेश्वर हमारी हर एक ज़रूरतों को जो है वो समय दर समय पूरा करता है। और चाहे हम परमेश्वर की उपासना करें ना करें, चाहे हम उसको समय दें ना दें, और उसके बावजूद भी जो है परमेश्वर क्या करता है, अपना अनुग्रह जो है वो हम पर बनाए रखता है। यहाँ पर हम जो है बार बार आहाज, राजा आहाज के बारे में जो है सीख रहे हैं और हम यहाँ पर देखते हैं कि राजा आहाज भी जो है वो एहसान फरामोश हुआ। उसने भी परमेश्वर का क्या क्या विश्वासघात किया। वो अन्यजातियों के साथ जो है उसने मूर्ति पूजा करना जो है वो शुरू कर दिया। शैतानिक आत्माओं के लिए जो है वो बलिदान करना जो है वो शुरू कर दिया। जादू टोना जो है, भूत परस्ती जो है उनका जो है जीवन का एक बहुत ही अहम हिस्सा जो है वो बन गया। यहाँ पर राजा आहाज जो है जानबूझकर जो है डेलिबरेटली क्या कर रहा है, वो इन कामों को जो है वो कर रहा है। अगर हम दूसरा इतिहास उसके अट्ठाईसवें अध्याय से में बाईसवें पद से अगर सत्ताईसवें पद को अगर हम देखें तो यहाँ पर हम देखते हैं कि राजा आहाज ने जो है दो चार काम जो है बहुत ही ज़्यादा गलत किए और परमेश्वर इस बात से बहुत ही दुखी था। पहला काम उसने क्या किया, उसने परमेश्वर के भवन में जाकर जितने भी जो बर्तन थे उसको बटोरता है, उसको जो है वो आ, तोड़ देता है। दूसरी बात हम देखते हैं कि परमेश्वर के भवन के दरवाजों को जो है आ, वो बंद कर देता है। आ, तीसरी बात हम देखते हैं कि यरूशलेम के सब अलग अलग हिस्सों में, कोनों में क्या करता है, वो पराए देवी देवताओं के लिए वो आ, क्या कहना चाहिए, वो वेदियाँ जो है वो आ, बना लेता है। कहने का मतलब यहाँ पर वो पूरी तरीके से क्या कर रहा है, उनको जो है वो सपोर्ट कर रहा है। और उसके बाद हम यहाँ पर देखते हैं कि उनके लिए धूप जलाने के लिए ऊंचे ऊंचे स्थान जो है वो बना लेता है। और ऐसा करने से हम देखते हैं कि परमेश्वर बहुत ही ज़्यादा दुखी था, उससे क्रोधित था। अगर हम अपने इस इतिहास को अगर हम पढ़ें तो बताया जाता है कि जितने भी जो इज़राइल के राजा हुए, अब कुछ समय के बाद तो इसकी डेथ हो गई और इनके मरने के बाद हम देखते हैं कि जब इज़राइली के राजाओं का एक अपना अलग कब्रिस्तान था जहाँ पर कि उन राजाओं को वहाँ पर बरी किया जाता था, वहाँ पर दफनाया जाता था। पर हम देखते हैं कि राजा आहाज के उन चाल चलन के द्वारा, उन गलत कामों के द्वारा जो है उसको जो है मरने के बाद उस जगह पर जो है वो नहीं दफनाया गया, वहाँ पर उसको जो है वो अनुमति नहीं मिली। और कितनी जो है वो दुख की बात है। मैं दो आयतें आपके साथ और जो है वो पढ़ूंगा। यशायाह उसका आठवां अध्याय सोलह से लेके बाईस तक है, पर मैं सिर्फ जो है वो दो तीन आयतें आपके सामने मैं पढ़ना चाहता हूँ जो कि बहुत ही अच्छी आयतें हैं। यहाँ लिखता है कि चुनौती का पत्र बंद कर दो, मेरे चेलों के बीच शिक्षा पर शाप लगा दो। मैं उस यहोवा की बाट जोता रहूँगा जो अपने मुख को याकूब के घराने में छिपाए हैं, और मैं उसी पर आशा लगाए रखूँगा। देख, मैं और जो लड़के यहोवा ने मुझे सौंपे हैं उन्हीं उसी सेनाओं के यहोवा की ओर से जो सिय्योन पर्वत पर निवास किए रहता है, इजरायलियों के लिए चिन्ह और चमत्कार है। जब लोग तुझसे कहें, ओझाओं और टोनों के पास जाकर पूछो जो गुनगुनाते और फुसफुसाते हैं, तब तुम ये कहना, क्या प्रजा को अपने परमेश्वर ही के पास जाकर ना पूछना चाहिए? क्या जीवितों के लिए मुर्दों से पूछना चाहिए? व्यवस्था और चेतावनी ही की चर्चा किया करो। यदि वे लोग इन वचनों के अनुसार ना बोले तो निश्चय उनके लिए पौना आ फटेगी। तो हम यहाँ पर देखते हैं कि कई बार हमसे गलतियाँ हो जाती है, हम परमेश्वर के पास जाने के बजाय जो है संसारिक लोगों के पास चले जाते हैं, और ये इस बात से परमेश्वर बहुत नाराज़ होता है, जैसे परमेश्वर जो है वो राजा आहाज से जो है वो नाराज़।
Thank you pastor Franklin. और ये हमारे लिए बहुत पाप बताया गया है बाइबल में, क्योंकि हमारा परे परमेश्वर जो है एक जलन करने वाला परमेश्वर जिस तरीके से बताया गया है, और दूसरी चीज़ों पर, मूर्तियों पर भरोसा करना जो है ये परमेश्वर को बिल्कुल भाता नहीं, जबकि वो जीवित परमेश्वर है। हमें उसी की आराधना स्तुति है और उसी के पास जाना है अपने संकट में। आइए हम शुक्रवार के अध्ययन में चलते हैं और मैं पास्टर भारती से चाहती कि वो बताएँ, क्या मृतक हमसे बातचीत कर सकते हैं?
Mrs Bharti, जो आपने सवाल पूछा है कि क्या जो लोग मर गए हैं, जो मृतक लोग हैं, चाहे वो समुद्र में हैं चाहे ज़मीन में हैं, क्या जीवित लोग जो हैं उनसे बातचीत कर सकते हैं या वो जीवित लोगों से बातचीत कर सकते हैं? इसके लिए जो अभी आपने बताया शुरू में कि परमेश्वर जो है वो इस चीज़ से बहुत नफ़रत करता है। मैं यहाँ पर इसको बताना चाहता हूँ कि जो परमेश्वर के लोग थे उन्होंने भी जो है जीवित परमेश्वर को छोड़ करके जो मुर्दा चीज़ें थीं उनकी तरफ जो है वो मुड़ गए, उन्हीं की वो आराधना करने लगे। गिनतियों की किताब उसके 25 अध्याय में लिखा है 103 आयत में कि परमेश्वर के लोग जो थे वो जो दूसरी अन्य जातियों की जो स्त्रियां थीं उनके लोभ लालच में आके, उनके प्यार में आकर के वो उन मरी हुई चीज़ों की आराधना करने लगे। ये जो है यहाँ पर बताया गया है। फिर पहला कुरिन्थियों उसके 10 अध्याय के 20 आयत में भी लिखा है कि जो परमेश्वर के लोग हैं वो अन्य जाति के लोगों के जो परमेश्वर हैं उनके ऊपर वो बलिदान चढ़ाने लगे।
चढ़ाने लगे।
जैसा कि हम आज के बारे में भी देख रहे हैं, सुन रहे हैं और पढ़ रहे हैं कि आहाज राजा ने भी परमेश्वर के घर को तो बंद कर दिया। जैसे पास्टर फ्रैंकलिन ने बताया भी कि आहाज राजा ने परमेश्वर के भवन को बंद कर दिया, उसकी चीज़ें जो है निकाल करके जो जो दूसरे देवी देवता थे, जो मरे हुए थे, उनके बराबर में उन चीज़ों को रख दिया।
उनको लगा दिया।
वो तो ऊंचे पर है, लेकिन परमेश्वर की जो चीज़ें हैं भवन की, वो उनको साइड में उसने जो है उनको रख दिया और उनकी वो आराधना करने लगे।
नीचे।
और यहाँ एक और लिखा है बाइबल की आखिरी किताब उसके सोलह अध्याय की चौदह आयत में कि जो अशुद्ध आत्माएं हैं वो दुनिया के जो राजा हैं, तो जो दुनिया भी लोग हैं, वो उनके पास जो है वो जाती हैं और परमेश्वर के लोगों के पास भी जाती हैं और उनके साथ जो है वो बातचीत करके उनको जो है अपनी तरफ मोड़ने की कोशिश करती हैं। और यहाँ लिखा है, लवी, ये लव्यवस्था की किताब उसकी उन्नीस अध्याय की इकतीस आयत को मैं यहाँ पर पढ़ रहा हूँ। लव्यवस्था उसका उन्नीस अध्याय उसकी इकतीस आयत, ओझाओं और भूत साधने वालों को वालों की ओर ना फिरना और ऐसों की खोज करके उनके कारण अशुद्ध ना होना, मैं तुम्हारा परमेश्वर हूँ। परमेश्वर जो है वो अपने लोगों को कह रहा है कि तुम इन ओझाओं के पीछे और जो बुरी आत्माएं हैं, जो इनकी आराधना करते हैं, जो इनकी परिस्थिति करते हैं, उनके पीछे तुम मत जाना, क्योंकि मैं तुम्हारा जीवित परमेश्वर हूँ। इसी किताब के अगले अध्याय में उसकी सत्ताईस आयत में लिखा है, यदि कोई पुरुष या स्त्री ओझाई अथवा भूत की साधना करे तो वह निश्चय मार डाला जाएगा, वह निश्चय मार डाला डाला जाएगा, ऐसा पर पथराव किया जाएगा, उनका खून उन्हीं के सिर पर पड़ेगा, क्योंकि उन्होंने अपनी गलती की वजह से अपने जीवन को जो है वो ख़त्म कर लिया है। तो यहाँ मैं बताना चाहता हूँ कि जो जीवित लोग हैं वो आज यहाँ सभोपदेशक की किताब के नौ अध्याय की पाँच आयत में लिखा है कि जो जीवित लोग हैं वो जानते हैं कि हमें एक दिन जो है इस दुनिया से जाना है, हमें मरना है, लेकिन जो मरे हुए लोग हैं वो कुछ नहीं जानते और वो किसी के साथ बातचीत नहीं कर सकते। लेकिन आज हम दुनिया में देखते हैं कि कुछ लोग जो हैं वो मरे हुए लोगों की आराधना करते हैं, उनसे बातचीत करने का दावा करते हैं। एक यहाँ पर उदाहरण दिया गया प-, परमेश्वर के वचन में, दूसरा शमूएल उसके अट्ठाईस अध्याय की तीन से पच्चीस आयत में कि जो परमेश्वर का जन था वो भी जो है इन भूत प्रेत सिद्धि करने वालों के साथ जाकर के बातचीत करने की कोशिश करता है, जबकि वो परमेश्वर का मानने वाला था। और ये जो है बड़ी बहुत ही खराब बात रही कि राजा साउल जो है वो, वो एक भूत सिद्धि करने वाली औरत के पास जाता है और कहता है कि शमूएल जो मर चुका है, मैं उससे बातचीत करना चाहता हूँ। लेकिन जब उससे बातचीत करने के लिए उसके पास जाता है तो देखता है, वो उसी अध्याय में बताया गया है कि जो अशुद्ध आत्मा थी, जो इविल स्पिरिट थी, वो ज़मीन से निकल करके आती है और वो दिखाती है कि जो मरे हुए लोग हैं वो ज़मीन में हैं।
और उसके रूप में इविल स्पिरिट जो है, अशुद्ध आत्माएँ जो हैं, उस शमूएल का रूप धारण करके उससे बातचीत कहती है कि नहीं, मैं तेरी कोई मदद नहीं कर सकता। जब परमेश्वर ने तुझे छोड़ दिया है तो कोई तेरी मदद करने वाला नहीं। इसलिए ऐसे लोगों के लिए जो अशुद्ध आत्माओं के पीछे, जो मरे हुए लोगों की कब्रों के पीछे भागते हैं, उनके लिए शिक्षा है कि अगर परमेश्वर ने आपको छोड़ दिया है, अगर आपने परमेश्वर को छोड़ दिया है, तो आपका भला नहीं होगा। इसलिए हम जो हैं, ये जो आज हम दुनिया में देखते हैं भूत प्रेत सिद्ध, ये कौन है? ये अशुद्ध आत्मा है जो लोगों का रूप धारण करके, जो पशुओं का रूप धारण करके, जो दूसरे दूसरे चीज़ों का रूप धारण करके इंसान को परमेश्वर के रास्ते से हटाने की कोशिश करते हैं और बहुत से लोग भटक जाते हैं। लेकिन जो परमेश्वर पर भरोसा, उनका दृढ़ विश्वास है, वो जीवित परमेश्वर के पीछे लगे रहते हैं और उसी के पीछे जो है चल करके अपने जीवन को सफल और अच्छा बनाते हैं।
जी, धन्यवाद देती हूँ पास्टर भारती आपका इतने अच्छे बातों के लिए जो आपने हमें दर्शकों को सिखाई। पास्टर फ्रैंकलिन और पास्टर भारती, आप दोनों का मैं शुक्रगुजार हूँ।
धन्य।
और अजीज़ों, ये हमें बहुत ध्यान देने वाली बात है हम लोगों को कि हमारा परमेश्वर प्रेमी परमेश्वर है जो हमसे अत्यधिक प्रेम करता है। और उसके साथ साथ ये बात भी हम ध्यान रखें कि हमारा परमेश्वर जो है वो सामर्थी परमेश्वर है, वो जो है हर सब कुछ कर सकता है, वो भविष्य को भी जानता है कि क्या होने वाला है। और अपने नबियों के द्वारा उसने जो है राजाओं को, इतिहास में जो राजा हुए उनको सिखाया, समझाया, बताने की कोशिश करी कि जो है वो दूसरी तरफ चीज़ों में ना जाएं, मैं तुम्हारे साथ हूँ। और वो उनको एक अनुग्रह भी दे रहा है, एक गिफ्ट भी देने जा रहा है प्रभु यीशु के रूप में, उसको भी वो समझ नहीं पा रहे हैं। उसकी आवाज़ को जो है, परमेश्वर की आवाज़ को आज भी जो है हम कई बारी सुनते नहीं जो हमें कहना चाहता है। अजीज़ों, इसलिए हमें बहुत ज़रूरी है कि हम दुनियावी चीज़ों की तरफ से, जो दुनिया में जो भरोसा हम देखते हैं उसकी तरफ से नज़र हटा के परमेश्वर से प्रार्थना में मांगें कि तू हमारी मदद कर। अगर हमारे यहाँ, हमारे जीवन में बहुत सी कठिनाइयाँ, परेशानियाँ हैं, तो हम इस पर भरोसा करें जो खुदा का वचन है, उससे हम सामर्थ पाते हैं और जो है उससे दुआ करें, उसके पास जाएं, ताकि जो वो हमारी हर समस्या का हल कर, करने के लिए तैयार है। इसलिए जो है हम अपने परमेश्वर के पास ही आएं, जिस तरीके से नबी के द्वारा, नबी को द्वारा सीखा गया, उस पर भरोसा रखें, उस पर अपना विश्वास रखें और पूरे मन से उसको प्रेम करें, क्योंकि वो चाहता है हमको बचाना, दुनिया की बुराइयों से बचाना चाहता है। आइए अपने इस लेसन को अपने यहीं हम समाप्त करेंगे और दुआ के साथ समाप्त करेंगे। मैं चाहती हूँ कि पास्टर फ्रैंकलिन हमारी दुआ में अगुवाई करें। मैं धन्यवाद देती हूँ आप लोगों का, आप हमारे साथ जुड़े रहे समय निकाल के। परमेश्वर आपको आशीष दे।
आइए हम प्रार्थना करें।
स्वर्गीय पिता परमेश्वर, हम आपके हृदय से धन्यवादित हैं आज के Sabbath School पाठ के अध्ययन के लिए। प्रभु, आपने अपनी उपस्थितियों को हमें महसूस कराया, हम इसके लिए भी आपके हृदय से धन्यवादित हैं। प्रभु, कई बार हम राजा आहाज की तरह जो हो जाते हैं, कई बार जानबूझकर प्रभु हम विश्वासघात करते हैं, एहसान फरामोश हो जाते हैं। हम तमाम उन देवी देवताओं की प्रभु जिनको कि शायद हम आपसे ज़्यादा प्यार करते हैं, हम उनकी उपासना करना शुरू कर देते हैं। कई बार प्रभु हमारा विश्वास और भरोसा जो है बने, आपके बनिस्बत प्रभु संसारिक लोगों पर, संसारिक ताकतों पर हो जाता है। खुदा बाप, आज हमने आपके Sabbath School पाठ से ये सीखा है कि हम हर परिस्थिति में अपना संपूर्ण विश्वास और भरोसा जो है सिर्फ और सिर्फ प्रभु आप पर रखें। इसमें प्रभु आप हमारी मदद करेंगे, ऐसा हमारा विश्वास है। हम सब पर अपनी दया और अपना अनुग्रह प्रभु बनाए रखें। प्रभु यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन।
आमीन।